बिहार में एक मामला है छुट्टी को लेकर काफी विवाद हो रहा है जिस तरी के विवाद हो रहा है अरे सबको पढ़ाना चाहता है तो पूरा वीडियो देखने के लिए चैनल पर बने रहा है उससे पहले आपको बता दे कि बिहार में सिख छको के आउकास को लेकर लगातार हरकंप मचा हुआ है वहीं आपको बता दे कि बिहार के मुख मंतरी नितीश कुमार ने साफ तोड से केके पाठक के समर्थन में दिखाई दे रहे हैं वहीं आपको बता दे कि बिहार के मुख मंतरी नितीश कुमार ने साफ तोड पर बिहार के अपर मुकस सचिफ केके पाठक के समर्थन में हैं उन्हों ने कहा कि केके पाठक के द्वारा जो फैसला लिया गया है बिल्कुल सही लिया गया है क्योंकि सिक्षक पढ़ाना चाहते हैं तो अब क्या अपत्ती हो सकती है वहीं आपको बता दे कि लगातार गाउं समाज के अविवाहक का सिकायत आता था कि सिक्षक समय से आ नहीं रहे हैं पढ़ाई नहीं कर रहे हैं बच्चों को सिक्षा नहीं दे रहे हैं जो कि अब अविवाहक भी सिक्षकों की तारीफ कर रहे हैं क्योंकि सिक्षक समय पर अब आ रहे हैं और बच्चों को सिक्षा दे रहे हैं वही नितीज कुमार ने कहा कि विभाग में अब बड़ा बदलाव देखने को मिल रहा है आप सभी को बता दें कि सिक्षक संगों के तरफ से बिहार के मुकमंत्री नितीज कुमार से मांग किया गया था कि इस तरह के तुगलकी फर्मान को वापस लिया जाए तो साप तोड़ पर बिहार के मुखमंतिनी नितीज कुमार ने सभी सिक्षक संगों और सिक्षकों को यह आगा कर दिया है चेतावनी दे दिया है कि अगर कोई सिक्षक के बिद्याले छोड़ कर इस तरह का मांग करेगा तो उसकी खैर नहीं है तो आएट देख लेते हैं क्या कुछ कर रहे हैं बिहार के शीएम नितीज कुमार अपने विडियो में अधियार में एक मामला है छुषकी को लेकर कासी बिवाद हो रहा है और किसी भी पुलिस कर रहा किसी को लगता है लेκिन काम तो अच्छा कर रहा है हम क deficiency बॉट्चे बच्ची की कूट貼 देख रहे हैं बिहार के मुख मंतरी नितीस कुमार को उन्होंने साब तोर पर कहा कि जो भी अपर मुख सची केके पाठक के द्वारा फैसला लिया गया है वह बिल्कुल सही लिया गया है क्योंकि सिक्षक पढ़ाना चाहते थे तो अब पढ़ाय छुटी की क्या आउ सकता है और किसी को सब्सक्राइब जरूर करें इस तरह के सिक्षावी बाक से लेटेस अबडेट पाने के लिए